पंचेत नर्यारुब अच्छा जीला सहरसा ये कौन सा ध्हान लगा है ये हजार पचीस लगा है कौन सा कंपनी का मालूम है आपको ये पट्रू सीट का हजार पचीस है पट्रू सीट का हजार पचीस है कैसा लग रहा है ये ध्हान आपको ये तो अच्छा लग रहा है और कौ खाने में भी अच्छा लगेगा यह और यह खाने में जिससे चावल मुलाइम होता है और मीठा होता है और उससे पंदर दिन पहले कट भी जाएगा यह एक सो तीस पैंटीस दिन में आपको कितना दिन पहले लगाए थे मतलब कुछ डेट याद है आपको 25 जुलाइ को लगाए 25 जुलाइ मतलब लगवक तना दिन हुआ पांच दिन जुलाइ अगस सितंबर अक्टूबर तो त्यमें नब्य और पंच पंचानवे और अभी दस नहीं और लगाई थे भी दिये थे ना तो उससे पंदरा दिन पहले भी हो जाएगा उससे उपज भी अच्छा देगा तो अपने गाउं में सभी किसान को बताएंगे नहीं जो लोग भी 44 लगाते हो उसके वदला हमारा 25 लगाना है अच्छा मुनफ़ा अच्छा उत्पादन मिलेगा अभी मक्का भी हम लोग काते हैं मक्का लगाते हैं आपका मिट्टी कैसा है और आप कौन सा मक्का लगाते हैं उसके हिसाब से बोलेंगे हमारा यह मक्का का पीट बैठेगा कौन सा मक्का लगाते थे अभी हमरे इस से पहले जो है नसा है वह आपको भूल रहे हैं अभी चलिए 34-22 हमारा लगाएगा उसके बदला में हमारा 34-22 लगाईएगा बेस्ट उससे अच्छा उपज और उससे 500 रुपया पैकेट का दाम कम उससे एक पैकेट का 500 रुपया कम पड़ेगा उत्पादन भी अच्छा होगा और एक हमारा इस पार 35 पच्प चीज देंगे और कम रेट में देंगे तो थोड़ आपने किसान भाईयों को भी बताइए कि पट्रोशीट का बीज अच्छा होता है और अच्छा बीज लें और अच्छे से खेती करें ठीक है ठीक है छूछीज से खेती करें घच्छा वारा करें